नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel agri expert Asind में। दोस्तों आज हम बात करेंगे फलों के अन्य नाम के बारे में। छोटा सा टॉपिक है दोस्तों, वीडियो भी छोटा ही होगा, लेकिन यहाँ से एग्जामिनेशन में बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर हम बात करते हैं दोस्तों आम के अन्य नामों की या आम को और क्या-क्या नाम से हम जानते हैं, तो सभी जानते हैं आम को फलों का राजा कहते हैं। अब दोस्तों राजा के संबंध में मैंने दो तीन एक साथ लिखे हैं, थोड़ा सा आप ध्यान रखना। अगर फलों के राजा की बात आए आम है, अगर शीतोष्ण फलों के राजा की बात आ जाए सेब है, और अगर उसके बाद शुष्क फलों के राजा की बात आ जाए तो ber आ जाएगा, क्योंकि शीतोष्ण एरिया में सबसे ज़्यादा सेब होती है, शुष्क या एरिड जोन में सबसे ज़्यादा ber होता है। इसीलिए तीनों क्वेश्चन मैंने एक साथ लिखे हैं, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अगर केवल फलों का राजा पूछे आम लिखना है, अगर शीतोष्ण फलों का राजा पूछे सेब लिखना है, और अगर शुष्क फलों का राजा हमें पूछे तो हमें ber लिखना है। तो दोस्तों हम बात कर रहे थे आम के अन्य नामों की। पहला नाम हमने डिस्कस कर लिया फलों का राजा। अब इसी को कहते हैं राष्ट्रीय फल या national Fruit, इसे संज्ञा दी गई है, national Fruit माना जाता है। उसके बाद इसे राजदूत फल या एम्बेसडर फल कहते हैं। एम्बेसडर को Hindi में कहा जाता है राजदूत, और इसे राजदूत फल या एम्बेसडर फल कहा जाता है। और क्यों कहा जाता है? क्योंकि भारत का जो अल्फांसो है दोस्तों वो पूरी दुनिया में खाया जाता है, पूरी दुनिया में विख्यात है, प्रसिद्ध है, इसीलिए इस फल को हम राजदूत फल या एम्बेसडर फल की संज्ञा देते हैं। उसके बाद अगर हम अलग एक और नाम की बात करें तो इसे Bathroom fruit भी कहा जाता है। अब दूसरी बात करें दोस्तों एप्पल की, तो एप्पल को हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, शीतोष्ण फलों का राजा कहा जाता है। उसके बाद बात आती है ber की, तो ber को शुष्क फलों का राजा, क्योंकि एरिड जोन में ये सबसे ज़्यादा होता है, इसीलिए इसे शुष्क फलों का राजा कहते हैं। इसी को गरीब का सेब और इसी को चाइनीज डेट कहा जाता है। डेट यानी खजूर, चाइनीज खजूर या चाइनीज डेट किसे कहा जाता है? तो ber को कहा जाता है। उसके बाद बात करें केले की, तो दोस्तों केले को स्वर्ग का सेब या स्वर्ग का पेड़ कहा जाता है। उसके बाद इसे कल्पतरु कहा जाता है। और जो मोस्ट रिपीटेड है क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, एडम्स फिग किसे कहा जाता है? तो एडम्स फिग किसे कहा जाता है? बनाना या केले को एडम्स फिग कहा जाता है। वहीं बात आती है फालसा के अन्य नाम की या उपनाम की, तो फालसा को स्टार एप्पल नाम से जाना जाता है। अगली बात करें हम चाय की, तो चाय को पेय पदार्थों की रानी कहा जाता है। दोस्तों पेय पदार्थों की रानी अगर किसे कहा जाता है तो चाय को पेय पदार्थों की रानी कहा जाता है। अगला फ्रूट है दोस्तों मैंडरीन, और मैंडरीन को क्या कहा जाता है? तो फैंसी फ्रूट के नाम से इसका एक नाम और जाना जाता है।
अब बात करें दोस्तों मसालों का राजा किसे कहा जाता है, तो kali mirch को मसालों का राजा और इलायची को मसालों की रानी। इलायची कौन सी? छोटी इलायची को मसालों की रानी कहा जाता है और kali mirch को मसालों का राजा कहा जाता है। उसके बाद बात आती है, हमने फलों के राजा aam के बारे में पढ़ लिया, तो फलों की रानी किस फल को कहा जाता है? मैंगोस्टीन को, मैंगोस्टीन को फलों की रानी कहा जाता है। अगली बात करें हम पपीता की, तो पपीता को क्या कहा जाता है दोस्तों? मेलन ट्री कहा जाता है। फलों का आकार बहुत बड़ा होता है, मेलन्स की तरह होता है, इसीलिए इसको मेलन ट्री कहा जाता है। अगली बात करें दोस्तों हम अमरूद की, तो इसे apple of troppics कहा जाता है। apple of troppics किस पौधे को या किस फल को कहा जाता है? तो अमरूद को कहा जाता है। उसके बाद बात करें आंवला की, बहुत क्वेश्चन पूछे हुए हैं यहाँ से। इंडियन गुजबेरी किसे कहते हैं? गुजबेरी एक चाइनीज फ्रूट है। अब पूछा जाए इंडियन गुजबेरी किसे कहा जाता है, तो आंवला को कहा जाता है। विभिन्न तरह की बेरियां हैं दोस्तों बहुत जगह पे, और वो लगभग लगभग हर एक देश में अलग अलग बेरीज के नाम से जाना जाता है। तो इंडियन गूजबेरी की अगर हम बात करें तो आंवला को कहा जाता है, और इसके अन्य नाम की और बात करें तो मीरा बालन या इसे मलाका ट्री के नाम से जानते हैं। अगर दोस्तों इनमें से कोई भी देख लिखी हुई चीज़ आपको समझ में नहीं आती है तो उसी के लिए वीडियो के नीचे जो लाइन चलती है उसमें सारा का सारा ये डिस्क्रिप्शन आपको मिलता है, आप पॉज करके या आराम से उसको भी आप लिख सकते हैं। उसके बाद बात करें दोस्तों हम जामुन की, तो इसको इंडियन ब्लैकबेरी कहा जाता है। इंडियन ब्लैकबेरी किसे कहा जाता है? तो इंडियन ब्लैकबेरी जामुन को कहा जाता है। इंडियन गुजबेरी किसे कहा जाता है? तो आंवले को कहा जाता है। इसीलिए साथ साथ लिखें, कंफ्यूजन क्लियर हो जाए। इंडियन गुजबेरी आंवला, ब्लैकबेरी काले कलर के होते हैं, क्या होते हैं? तो जामुन होते हैं। उसके बाद बात करें अगली, जावा पाल्म और ब्लैक पाम किसे कहा जाता है? तो जामुन को ही जावा पाम और ब्लैक पाम कहा जाता है। उसके बाद बात करें हम नारियल को क्या कहा जाता है, तो नारियल को दोस्तों श्रीफल और कल्प वृक्ष कहा जाता है। तो ये थे दोस्तों फलों के कुछ नाम जो कहीं ना कहीं क्वेश्चन पूछे जाते हैं और मोस्ट रिपीट होते हैं। कहाँ कहाँ से रिपीट होते हैं थोड़ा सा देख लेना। aam के बारे में पूछा जाता है, राजदूत फल और फलों के राजा के नाम से कई बार क्वेश्चन पूछे हुए हैं। सेब के बारे में शीतोष्ण फलों का राजा, यहाँ से क्वेश्चन पूछा हुआ है। शुष्क फलों का राजा बहुत बार क्वेश्चन पूछा हुआ है। एडम्स फिग, मान लीजिए कि लगभग हर दूसरे या तीसरे एग्रीकल्चर एग्जाम में एडम्स फिग को पूछा जाता है। फिर वही बात आए kali mirch, मसालों का राजा या रानी, इन दोनों के बारे में एग्रीकल्चर के एग्जाम जेट BHU में बहुत बार पूछा हुआ है। और वहीं बात करें हम आंवला, इंडियन गुजबेरी और इंडियन ब्लैकबेरी जामुन, दोनों के बारे में भी एग्रीकल्चर एग्जामिनेशन में काफ़ी बार पूछा जाता है। जब हम दोस्तों सब्जियां पढ़ेंगे वहां भी उनके उपनाम की बात होगी, लेकिन आज जो था वो केवल और केवल फलों के उपनाम की हम बात कर रहे थे। उम्मीद है दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करना नहीं भूलें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो का कौन सा पार्ट अच्छा लगा। अगर किसी तरह का कन्फ्यूज़न भी है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, या मेरे पर्सनल व्हाट्सअप नंबर जो हमने ने लिंक में शेयर कर रखे हैं उनको भी, उस पर भी आप मेरे से बात कर सकते हैं।